नमस्कार, मैं सत्यम राय, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल इट्स रियलिटी में। आज हम आपको एक ऐसी सच्चाई से रूबरू कराएंगे जिसे सुनने के बाद आपकी रूहें कांप जाएंगी। जी हाँ, दुनिया का पहला ऐसा रेस्टोरेंट जहां परोसा जाता है मरे हुए इंसानों का मांस। चलिए सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं कि ये रेस्टोरेंट है कहाँ और कब खुला। ये रेस्टोरेंट जापान की राजधानी टोक्यो में खुला है और इसके बारे में जानकर आज पूरी दुनिया हैरान है। तो चलिए दोस्तों, इस रेस्टोरेंट का नाम जानते हैं और इस रेस्टोरेंट का नाम है द रिसोटो ओटोटो नो सोकू रायोहीन, जिसका अंग्रेजी में मतलब होता है एडिबल ब्रदर। बताया जा रहा है कि इंसानी मांस जो वहाँ परोसा जा रहा है वो खाने में सुअर के मांस सा लगता है और इसे मसालों के साथ कुछ ऐसा पकाया जाता है कि इसका टेस्ट समझ में बिल्कुल ही नहीं आता कि ये किसका मांस है। दरअसल वास्तविकता यह है कि जापान में 2014 में एक ऐसा कानून लागू हुआ जिसके तहत आप किसी भी तरीके का इंसानी मांस बेच सकते हैं। अब आपके दिमाग में ये सवाल ज़रूर उठ रहा होगा कि चलो मांस बिकता तो है लेकिन इंसानी मांसों की पूर्ति होती कहाँ से है। सवाल उठना भी लाजमी है। दरअसल यहाँ जापान के जापान में लोग मरने से पहले अपनी बॉडी किसी पर्टिकुलर रेस्टोरेंट को लगभग तीस हज़ार यूरोस में बेच देते हैं और जिसे मरने के बाद उनके परिवार वालों को वो पैसे मिलते हैं। अगर कोई जवानी में ही मर जाए तो उसका मांस स्पेशल डिश के तौर पर परोसा जाता है। तो दोस्तों, हमारा वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।